गुड मॉर्निंग क्लास सेवेंथ के स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? पिछले क्लास में हमने आपका पहला चैप्टर पढ़ा था, उसका नाम है पंछी हम उन्मुक्त गगन के। तो इस क्लास में हम उसके अभ्यासों को बनाएंगे। शुरू करते हैं। पहला है हमारा वन नंबर, बताओ क्या पढ़ा। पहला क्वेश्चन है, पिंजरबद्ध किसे कहते हैं? पंछी की बोली आपको कैसी लगती है? इसका उत्तर है, पिंजरे में कैद चिड़िया व पंछी बोली मुझे, पंछी की बोली मुझे अच्छी नहीं लगती। और पिंजरे में बंद होने को पिंजरबद्ध कहते हैं। देखिए आपका ये जो आंसर है ना, ये शॉर्ट वाला है, तो हमने एक से दो लाइन में इसे लिखा है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसे खुद से बढ़ा के लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, क्या हमें पंछी को पिंजरे में कैद करना चाहिए? क्यों? इसका उत्तर है नहीं, उन्हें खुले आसमान में उड़ने देना चाहिए क्योंकि पंछी उड़ने में ही खुश रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, निबौरी कैसी लगती है? इसका उत्तर है कड़वी, निबौरी कड़वी लगती है। अगला है हमारा, सही उत्तर पर सही का चिन्ह लगाएं। पहला प्रश्न है, गगन में उन्मुक्त होकर कौन उड़ना चाहते हैं? आंसर है पंछी। अगला है, पंछी कैसा जल पीना पसंद करते हैं? इसका उत्तर है बहता हुआ। <clears throat> ग नंबर है, कनक कटोरी में क्या रखा है? इसका उत्तर है मैदा। घ नंबर है, पंछी कैसे झूले में झूलना चाहते हैं? इसका उत्तर है पेड़ की डाली पर। अगला क्वेश्चन है हमारा, रिक्त स्थानों को पूर्ति करो। ठीक है, इसमें हमें पोएम्स की कुछ लाइन दी गई हैं, उन्हें पूरा करना है। पहला नंबर है, हम बहता जल पीने वाले मर जाएंगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से। अगला है ख नंबर, स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी के झूले। फिर ग नंबर है, नीड़ न दो चाहे टहनी का, आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न ना डालो। अगला है हमारा चार नंबर, वाक्यों पर सही या गलत का चिन्ह लगाओ। पहला है, पंछी गगन में उड़ने से घबराते हैं, ये गलत होगा। पंछी पिंजरे से बाहर निकलना चाहते हैं, सही। पंछी पिंजरे में कैद रहकर अपनी उड़ान भूल चुके हैं, सही। पंछी सोने की कटोरी वाली मैदा को नहीं खाना चाहते, सही। पंछी नीले आकाश की सीमा पाना चाहते हैं, सही। अगला है हमारा पाँच नंबर, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो। पहला प्रश्न है, पंछी क्या चाह रहे हैं? इसका उत्तर है, पंछी नीले गगन में मुक्त होकर प्रसन्नता से उड़ना चाह रहे हैं। अगला है, पिंजड़े में बंद रहकर पंछी किन किन खुशियों से वंचित हैं? इसका उत्तर है, पिंजड़े में बंद रहकर पंछी अग्निता खुशी सॉरी, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई। पंछी पिंजरे में बंद रहकर अनगिनत खुशियों से वंचित रह जाते हैं। पंछी मुक्त होकर आसमान में उड़ना चाहते हैं। वह तालाब, कुओं, नहरों आदि से जल को पीने से वंचित रह जाते हैं। पेड़ों की फुनगियों की टहनी पर झूला झूल नहीं पाते, निबोरी नहीं खा पाते। अगला प्रश्न ग, कवि ने किस कविता में किसकी व्यथा की है? इस कविता में किसकी वर्णा, व्यथा का वर्णन किया है? इसका उत्तर होगा, कवि ने इस कविता में एक पंछी या फिर तोते की व्यथा का वर्णन किया है। अगला प्रश्न है हमारा घ नंबर, कवि ने गुलामी की तुलना किससे की है? इसका उत्तर होगा, कवि ने गुलामी की तुलना मरने से की है, क्योंकि गुलामी किसी को भी अच्छी नहीं लगती, सभी प्राणी स्वतंत्रता से रहना चाहते हैं। अगला प्रश्न हमारा, पंछी सपनों में क्या देख रहे हैं? इसका उत्तर होगा, पंछी सपनों में पेड़ों की शाखाओं पर अपने आप को झूले झूलते देख रहे हैं। अगला प्रश्न है हमारा च नंबर, पंछी ने सोने की कटोरी की मैदा की तुलना में कड़वी निबोरी को अच्छा क्यों कहा है? इसका उत्तर है, पंछी ने सोने की कटोरी की मैदा की तुलना में कड़वी नीम के फल निबोरी को अच्छा इसलिए बताता, इसलिए बताया है क्योंकि किसी को कैद करके हर सुख दिया जाए तो उस प्राणी को सुख का अनुभव नहीं होता है, लेकिन आज़ादी में उसे सारे कष्ट भी अच्छे लगते हैं। उसी प्रकार पंछी को भी पिंजड़े में कैदी बनकर हलवा खाने से अच्छा आज़ाद रहकर कड़वी निबोरी स्वादिष्ट लगती है। अगला प्रश्न है, नीड़ न दो चाहे टहनी का आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो, से क्या तात्पर्य है? इसका उत्तर है, पंछी कह रहा है कि मुझे रहने के लिए घोंसला ना दो, मेरे रहने वाली जगह को तोड़ डालो, लेकिन अगर ईश्वर ने मुझे या फिर यानी पंछी को पंख दिए हैं तो मुझे खुलकर उड़ने दो, मुझे कैद कर कर मेरी उड़ान में बाधा मत डालो। हमने क्वेश्चन आंसर इसका बनाया। अगला है हमारा छः नंबर, वाक्य बनाओ। इसमें कुछ शब्द दिए गए हैं वाक्य बनाने के लिए जो कि आप लोगों को खुद से करना है और ये आप लोगों का होमवर्क भी है। और इसके साथ ही आप लोगों का होमवर्क ये भी रहेगा कि आप इस चैप्टर का फेयर करो और इसे अच्छे से पढ़कर याद कर लो। अब तक अभी के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम फिर आपसे मिलेंगे कुछ नया लेकर। तब तक के लिए अपने आप का ध्यान रखें। धन्यवाद।